हलो फ्रेंड्स वेलकम बैक ट्यू एवर्ग्रीन बुटीक होप यू आ फाइन और आज की वीडियो में आपके लिए लेके आई हूं पकिस्तानी ओरिजिनल टू पीसिस और यह जॉजेट स्टफ के उपर हैं जाइबर स्टफ होता है और इनके दुपट्टे बहुत ही खूप और आज filming आपको दिखाने वाली हूं तू पीसिस उसमें आपको ऊश्च पर मिदर वर्कृद और और मुकेश 10 में आपको बहुत खुबसुрат मल्टिकलर दुपटे मिल जाएंगे काफी सारी पीसेज है अभी मैं आपको वन बाइवन दिखाने वाली हूँ और करने का सेंपल प्रोसीजर है आप स्क्रेंशॉट्स लें और वाट्सेप नमबर पे सैंड कर दें मुझे मैसेज कर सकते हैं तो अब चले मैं आपको दिखाना शुरू करती हूँ बहुत ही प्यारे प्यारे कलर हैं आज काफी सारे ग्रीन के शेड्स हैं पिंक है वाइन पोपल बहुत ही खुब्सूरा शेड्स है पहले मैं आपको आर्मुकेश दिखा दीती हूँ और उसके बार फिर मैं आपको मिरर वर्क वाले दिखाऊंगी यह दिखें आर्मुकेश में सबसे फर्स्ट वाला जो मैं आपको पीस दिखा रही हूँ यह वाइन शेड्स में है लेकिन एकदम ब्राइट वाला वाई नहीं अच्छा इंग्लिश टाइप कलर है यह और इस पर यह पूरा मुकेश वर्क हो रहा है आरी वर्क के साथ यह फ्रंट साइड के उपर सब यह मुकेश वर्क है आरी वर्क के साथ ये फ्रेंट साइट के उपर हैवी थ्रेड वर्क है और मुकेश वर्क आ रहा है फूल लेंद्थ होती है इनकी ये नीचे शेयोट का बॉर्डर आ गया अब मैं आपको बैक साइट दिखा दे रही हूँ बैक साइट के उपर बूटे आने है ये देखें ऐसे बूटे हैं बैक साइट पे और स्लीव के उपर बॉर्डर आ जाएगा ये इसकी स्लीव जागे और ये आप इसका दुपटा देखे पॉपल ग्रीन और वाइन कलर कंट्रास्ट में है बंधेज दुपटा है फूल वेड़ है क्योंकि अभी बंधेज है आईरन नहीं हुआ वह है बड़े अर्ज का काफी बड़ा दुपटा है बस अभी है क्योंकि बंधेज पैटन में है जैपूरी पैटन है तो आपको थोड़ा ऐसे लग रहा होगा कि इसकी आर्ज कम है पर आप इसका डेजाइन चेक कर लें इस तरह से यह आपको दुपटे मिलने वाले हैं दुपटे पर भी वर्क है तो यह आज का हमारा शेड नमबर वान हो गया है वाइन ग्रीन और परपल कलर में दुपटा है वाइन कलर में शोट है अब यह देखिए यह ग्रीन कलर है इत्दम बहुत डार्क वाला ग्रीन नहीं है सही ग्रीन है क्योंकि एक बहुत डार्क का ही ग्रीन आता है यह दिखें यह फ्रेंट साइट का वर्क हो गया मुकेश वर्क के साथ इस तरह यह बैक साइट पे इस पे भी बूटे आ जाएंगे और इसकी भी स्लीप्स का पैटर्न सेम होना है इस तरह से स्लीप्स पे बॉडर आएगा और बूटे आएंगे तो यह मैंने आपको शेड नमबर टू दिखा दिया है अब आप इसका दुपटा चेक करें इसमें को कलर पीच और ग्रीन कलर कंट्रास्ट आ रहा है यह दिखें यह दो पट्टे का कलर कंट्रास्ट इस तरह है यह शेड्ट आप चेक कर लीजेगा ग्रीन के साथ किस तरह के शेड्ट है क्यूंकि ग्रीन के और भी कलर है तो यह शेड्ट नमबर टू हो गया है अब यह दिखें लाइट ब्राउन कलर है यह बिस्किटी कलर जिसे बोलते हैं इस तरह का कलर है यह कि यह फ्रंट साइड के उपर वर्क हो गया सारा कि दिखें इस तरह से सब यह वर्क आ गया बैक साइड पर बूटे आ जाएंगे और यह स्लीप का बॉडर और स्लीप के उपर बूटे आ गये कि अगैं अब मैं आपको इसका दूपटा दिखा रही हूं देखे ग्रे इसमें रेड कलर आ रहा है ग्रे कलर आ रहा है और ब्राउन कलर बिस्किटी कलर ही है यह दोपटे का कलर हो गया तो यह शेड नंबर ठी हो गया है आज कि यह पिस्ता ग्रीन कलर लाइट ग्रीन है बहुत डार्क ग्रीन नहीं है यह फ्रंट साइड कवर को गया इस तरह यह बैक साइड पे बूटा आ जाएगा इसी तरह का स्लीप्स पे बूटा आ जाएगा तो यह फ्रंट साइड हो गया है और यह इसका दुपटा है यह टायन जाई में है यह भी जयापूरी पैटर्व में दुपटा है इसका यह शेड नमबर फॉर है आज का यह रैड कलर देखें यह रैड कलर में है हैवी एम्रोइडिट फ्रंट साइड है बैक साइड पे बूटे आने है और स्लीप्स के उपा बॉडर है और यह इसका दुपट्टा है ग्रीन रैड और मस्टर्ड कलर में अब यह देखें यह डार्क ग्रीन है यह डार्क ग्रीन शेड में आ गया है सूट इसके फ्रंट साइड के आप वर्क चक कर लीजें मुकेश वोक हो रहा है त्रेड वोक हो रहा है डार्क ग्रीन कलर है और इसके बैक साइड पे ऐसे बूटा आ जाएगा ग्रीन ग्रेब पिन कलर इस तरह के शेड जिसके दूपटे में है अब यह दिखिए ब्लैक कलर है यह फ्रंट साइड है बैक साइड पे बूटे आने है और स्लीव के उपर बॉर्डर है अब आप ब्लैक का दूपटा चेक कर लें ग्रीन पेंक कलर और ब्लैक कलर दूपटे में है यह ब्लैक का दूपटा आ गया तो यहां मैंने आपको आर्मुकेश वाले सारे शेड दिखा दिये हैं अब मैं आपको मिरर वोक वाले सूट दिखाना शुरू करती हूं यह दिखें यह मिरर वोक में है यह कच्चा टाका वर्क विद मिरर वोक है और इसमें भी आपको जैपरी दुपटे मिल जाएंगे यह दिखें यह फ्रेंट साइट का वर्क आ गया सारा दोड़ा खरीद से दिखा दूँ यह इस तरह से वर्क है मिरर वोक है अब पूरे शर्ट के उपर आपको बूटे मिल रहे हैं फ्लार्स मिल रहे हैं यह नेक लाइन काफी है और यह सब बूटे आ रहे हैं इसी तरह यह स्लीट पर आ जाएगा बूटा अब आप इसका दूपट्टा चेक करें दूपट्टे बहुत कुपसूरत है सभी के यह देखिए यलो ग्रीन और मरून कलर कंट्रास्ट है दूपट्टे में यह मेरा वॉक में शेड नंबर वन हो गया है यह परपल कलर है मैं आपको इसका नेक लाइन दिखा देती हूं क्यूकि सारी सूट का Öyle डिजाइन एकदम सेम है बस आपने कलाइन का डिजाइन चेक कर लें और बूटे देख लें यह पटों की शेड अलग है और शोट के पैटरन एकदम सेम है यह गली का डिजाइन हो गया है यह परपल कलर है जामनी कलर सारे सूट पे शोर के फ्रंट पे आपको फ्लार्स मिल जाएंगे इस तरह निकलाइन हेवी है और ये इसका दुपट्टा फिरोजी ग्रीन और पर्पिल कलर कंट्रास्ट में ये इस तरह से दुपट्टा है तो ये शेड़ टू हो गया अब ये महरून कलर है इसके फ्रंट साइड के उप़र वर का रहा है सारा आप इसका वर्क चेक कर लें निकलाइन कवर के सरा सहे सब ये पुरी शोर्ट पर आपको इस तरह ये बुते मिल जाएंगे फ्लार्स मिल जाएंगे ये ऐसी फ्लार्स आ रहे है सभी का पैटन से में हैवी है दूपट्ट गर मु रूनट पर बुते हैं प्लार्स पड़े हैं और स्लीप्स के ऊपर लाज साइज का बुटा बनावा है यह दो पट्टा है ग्रीन मरून यह अधर से है आप देखें यह दो पट्टे पर भी वर्क हो रहा है यह शेड नमबर थ्री हो गया था अब मैं आपको यलो शेड दिखा रहे हूं है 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 भी अब्रोइड निकलाइन है और पूरी फ्रंट पर यह फ्लार्स है सेम पैटर्न है और यह इसका दुपट्टा है पिंक और इंच और यलो कलर में यह इस तरह से दुपट्टा है यह शेड नमबर फोर हो गया अब यह दिखिए यह मौफ कलर है यह फ्रंट साइड का वोर्क हो गया और नीचे तक यह सब फ्लार्स है स्लीक्स पर ऐसे बुटे आएंगे और बैक साइड पर भी सेम ऐसे ही यह बुटा है और यह इसका दुपट्टा यह दुपट्टा हो गया अब मैं आपको सारे शेर्स दिखा दे रही हूँ क्योंकि यह सब का पैटर्न तो सेम है बस मैं शोर्ट ओपिन करके आपको दुपट्टे की कलर दिखा रही हूँ यह देखें यह ब्लाक हो गया है और ब्लाक के साथ यह दुपट्टा है पिंक यलो एंड ब्लाक कलर में और इसके निकलाइन के उपर सब वर्क है थ्रेड वर्क, मिरर वर्क और यह मैंने आपको दुपट्टे का कलर कंट्रास दिखा दिया यह दिखें होट पिंक कलर है यह काफी सारे शेड्स है पैटर्न सेम है तो मैं आपको शोर्ट का फ्रंट ओपिन करके दिखा रही हूँ कि यह फ्रंट साइड है कि नीचे तक सब यह बूटे हैं हैवी एंब्रोइड नेक लाइन है इस सब हाथ का काम है और यह इसका दुपट्टा कि दुपट्टे का कलर कंट्रास्ट आप चेक कर लें फिरोजी और इंच और रानी कलर है यह दुपट्टा हो गया अब इक यह देखिए यह पॉपल कलर है इसके निक लाइन का डिजाइन थोड़ा चेंज है इस तरह के यह 3D फ्लार्स बने वे हैं इसमें और यह फ्रंट साइड के उपर सारे बुट्टे आ गये हैं और यह दुपट्टा है इसका देखें फॉल लैंट वर्ट इतनी रहेगी यह आईरन हुआ वह है दुपटा बाकी अभी कोई आईरन नहीं हुआ इसलिए वो तोरह से लग रहा है क्यार्स कम है लेकिन सभी के दुपटे फॉल साइज के हैं अब यह ब्लू है ब्लू मैं आपको उपन करके दिखा रहे हूं शोर्ट फ्रंट साइट से इसलिए उपन करें शेड के लिए क्योंकि पैटर्न तो देखें सभी का सेम आ रहा है कुछ फर्क नहीं है दुपटे के कलर अलग है सूट के कलर अलग है डिजाइन एकदम सेम है अब ब्लू शेड है अब यह दिखिए डार्क ग्रीन कलर अगया है और इसका दुपटा ऐसे है पर्पिल गोल्डन और डार्क ग्रीन कलर कंट्रास्ट में यह दुपटा है यह पैंक कलर है यह दिखिए निकलाइं के उपढ़ वर्क और यह सफ लार्ज सा इस तरह शोट पे अ इसका दुपटा अब आप देखिए यलो फिरोजी और पिंक कलर में है इसके दुपटे के कलर कंट्रास्ट है तब यह दिखिए रैड कलर सारी ही कलर बहुत प्यारे हैं सब बिल्कुल डिफरेंट डिफरेंट शेड़ और दुपटे तो बहुत ही खुपसूरत है सारी ही सूट्स के यह इसका दुपट्टा है ग्रीन गोल्डन और रैड कलर में इस तरह से इसका दुपट्टा आ गया अब मैं आपको आगे की शेड़ दिखाती हूं यह ग्रीन कलर है यह कुछ पैरेट ग्रीन कलर टाइप है इसके फ्रंट साइट पे सारा वर्क चेक कर लीजिए अब इस तरह से इस लीव पे वर्क करेगा सभी का पैटर्न सेम है तुपट्टा देखें अब एक सूट मैंने आपको शुरू में अच्छे से दिखा दिया था बागी मैं आपको फ्रंट बता दे रही हूं किस तरह से है यह दुपट्टे के कलर कंट्रास चेक करने पॉपल गोल्डल और ग्रीन कलर आ रहा है यह सारे मेरे वोक वाले पीसेज मैंने आपको दिखा है अब एक यह कंप्लीट थ्रेड वोक में है बंदेश दुपट्टे में यह रैड कलर में है यह फ्रंट साइट के उपर इस तरह से सब हैवी एम्ब्राइडरी आ रही है यह इसकी स्लीप्स पर ऐसे बुटे है और यह इसका दुपट्टा पर्पल क्रीम और रैड कलर में दुपट्टे पर भी वर्क है यह दिखें दुपट्टे पर भी बुटे आ रहे है तो यह आज का लास्ट सूट है अभी किसी को और करना है तो प्लीज स्क्रेंशोट्स ले और वाट्सिप नम्बर पर सेंड कर दें जो आपको स्क्रेंट पर शोरा होगा आपको बता दिया है किसी को कोई भी फर्दर कोईरी करने तो आप मैसेज कर सकते हैं और प्लीज चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा एवर ग्रीन बुटीक नाजिया खान एंड थैंक यू फॉर वाचिक मैं चैनल टेक कियर अलाहाफेज